तो दोस्तों ये रहा मेरे पास realme 8 का बॉक्स। तो इस वीडियो में मैं इसी realme 8 फ़ोन का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और आप लोग को रिव्यू दूंगा कि आप लोग को इस फ़ोन को ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं ख़रीदना चाहिए। और पीछे कुछ फीचर्स को मेंशन किया गया है, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। मैं फ़िलहाल इसका सील को ब्रेक कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसे flipkart से मंगाया है मात्र साढ़े तेरह हज़ार रुपये में। उस समय डिस्काउंट ऑफ़र चल रहा था, मतलब कि कार्ड से मैंने डिस्काउंट लिया है तो ही ये मुझे मिला साढ़े तेरह हज़ार रुपये में। तो खैर चलिए अब मैं देखता हूँ इसके अंदर में मुझे क्या-क्या मिलता है। तो यहाँ पे एक सिम इजेक्टेड टूल है और यहाँ पे एक कवर है जिसका क्वालिटी ठीक ठाक सा लग रहा है। और दोस्तों यहाँ पे कुछ पेपर वर्क वगैरह दिया गया है, मुझे पढ़ने का कोई भी ज़रूरत नहीं है, मुझे सब आता है, मतलब कि सबको सब कोई को आता है। और दोस्तों मैं बॉक्स के अंदर की बात करूँ तो यहाँ पे थर्टी वाट का एक डार्ट चार्जर दिया गया है और यहाँ पे एक टाइप सी केबल दिया गया है जिसकी मदद से आप लोग अपने फ़ोन को जल्दी चार्ज कर पाएंगे। तो चलिए अब मैं अपने फ़ोन की तरफ बढ़ता हूँ। तो अब मैं इसको प्लास्टिक से निकाल लेता हूँ, देखता हूँ फ़ोन दिखने में कैसा है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने फ़ोन को निकाल लिया। तो सचमुच ये जो फ़ोन है काफ़ी लाइट वेट है, काफ़ी हल्का है। और दोस्तों बैक साइड की मैं बात करूँ तो यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट का बॉडी दिया गया है, लेकिन यहाँ पे ग्लास फिनिश जैसा देखने को मिलता है, लेकिन ये ग्लास नहीं है, पीछे में पॉलीकार्बोनेट का बॉडी मिल जाता है। नीचे मिल जाता है स्पीकर ग्रिल, यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और यहाँ पे हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसको फटाफट बूट कर लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इस फ़ोन को बूट कर लिया है। इस फ़ोन में मिल जाता है 6.4 इंच का एक super AMOLED plus full H D plus display, जो कि दोस्तों इसमें 60 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है। 90 हर्ट्ज़ का रहता तो काफ़ी अच्छा रहता, लेकिन इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलता है और एमोलेड डिस्प्ले भी मिल जाता है। तो 60 का मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है इस प्राइस रेंज में। तो चलिए अब मैं कैमरा के बारे में बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप जैसा कि देख सकते हैं इसमें 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है। तो दोस्तों मैंने एक यहाँ पे फ़ोटो भी निकाला है जिसकी क्वालिटी मुझे फर्स्ट इंप्रेशन में काफ़ी अच्छा लगा। और दोस्तों डिटेलिंग वगैरह भी इस फ़ोन में काफ़ी अच्छा मिल जाता है। मैं आगे रिव्यू में आप लोग को बताऊंगा, मतलब 2 से 3 दिन के बाद इस फ़ोन का रिव्यू आ जाएगा, तब मैं आप लोग को डिटेल के साथ बताऊंगा। तो चलिए अब मैं इसका रियर कैमरा की ओर स्विच करता हूं और एक लाइव फ़ोटो को कैप्चर कर लेता हूं। ये रहा इसका चार्जर, मैं इसका फ़ोटो को खींच लेता हूं। तो दोस्तों आप लोग को कैमरे में अच्छे से दिख रहा होगा या फिर नहीं दिख रहा होगा मैं बता नहीं सकता, लेकिन दोस्तों फर्स्ट इंप्रेशन में इसका कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और इसमें काफ़ी सारा कैमरा में मोड को दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड भी दे दिया गया है, फोटो वीडियो नाइट मोड भी यहाँ दिया गया है। मैं अच्छे से टेस्ट करके आप लोग को बाद में बताऊंगा। और दोस्तों इसमें फाइव एक्स तक का जूम भी दिया गया है। तो चलिए अब मैं आप लोग को फटाफट कुछ कैमरा सैंपल दिखा देता हूँ।
और इस फ़ोन में मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव गेमिंग प्रोसेसर भी मिलता है और इस फ़ोन में काफ़ी सारा बेकार का ऐप इंस्टॉल है, आप चाहें तो अनइंस्टॉल भी इसको कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं यहाँ उंगली टच करके देखता हूँ तो ये काफ़ी फास्ट तरीके से ओपन हो गया। अब मैं दोबारा कोशिश करता हूँ तो दोबारा भी ये काफ़ी ज़्यादा जल्दी फास्ट ओपन हो गया। तो चलिए अब मैं इसका फेस अनलॉक को टेस्ट कर लेता हूं। जैसे ही मैंने स्वाइप अप किया ये तुरंत ही ओपन हो गया। और दोस्तों इस फ़ोन में 5000 हज़ार एम एच का बिग बैटरी मिलता है, लेकिन देख के बिल्कुल भी नहीं लगता है कि इसमें 5000 हज़ार एम एच का बैटरी मिलता है, क्योंकि ये बहुत ही लाइट वेट का है, काफ़ी ज़्यादा ये हल्का है और 30 वाट फास्ट चार्जिंग को ये फ़ोन सपोर्ट भी करता है। और इस फ़ोन में एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है, जिसमें से एक सौ ग्यारह जी बी ही खाली मिलता है, चार जी बी का रैम मिलता है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है। और ये फ़ोन आता है Realme U I two point zero और इस फ़ोन में एंड्रॉयड 11 देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को इसका अलग से रिव्यू दूंगा, मतलब इस वीडियो में आप लोग को इतना ही बताना चाहता हूं कि साढ़े तेरह हज़ार के हिसाब से ये काफ़ी बेहतर फ़ोन है। मतलब कि एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर मिलता है, थर्टी वाट का एक डार्ट चार्जर भी मिलता है बॉक्स के साथ, मतलब आपका फ़ोन जो है सत्तर से अस्सी मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हाँ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तब तक के लिए आज का वीडियो में बस इतना ही था। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।